दोस्तो आज है 30 जूलाई और अधार काड़ से UPI Registration की फीचर अब तक जो है बहुत सारे बैंकों में नहीं आई है तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको अब अधार काड़ की अधार काड़ से UPI Registration की फीचर सभी बैंकों में कब तक देखने को मिलेगी सबसे पहले यहां पर आज हम live चेक करेंगे सबसे पहले मेजर बैंक में पर बात करते हैं कि कब तक यह फीचर आपको देखने को मिलेगी तो यहां पर आप देख सकते हैं हमने उस अकाउंट में लॉग इन कर लिया है जहां पर बहुत सारे मेजर बैंक के account हमारे पास परे ह यहां पर आप देख सकते हो Corporation Bank, State Bank of India, Union Bank, Bank of Baroda, PNB, Share Banks के account जो है यहां पर ओरेड़ी ऐड़ेड हैं तो चलिए एक करके इन सभी बैंकों में हम चेक कर लेते हैं हाला कि भी MewPI के अंदर ही आपको बता दे कि ये जो फीचर आती है वो भी मैं अप्लिकेशन में ही हमें देखने को मिलती है इसलिए अभी जो है बाकी किसी भी अप्लिकेशन में नहीं आई है तो चलिए एक एक करके इन सभी बैंकों में देख लेते हैं कि आधार कार्ट से यूपियर रेइस्टरेशन की फीचर लागू ही है या फिर नहीं हुई है तो सबसे पहले कॉर्परेशन बैंक में चेक हैं तो स्टेट ऑफ बैंक ऑफ इंडिया यहां पर भी दोस्तों आपने देखा कि यहां पर यह फीचर नहीं है वह पर अगले बैंक की बात कर ले यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की तो यूनियन बैंक के अंदर तो मुझे नहीं लगता है कि यह फीचर होगा यहां पर डेव दिया ही नहीं है, जब से हमने और डेविट काइट मुझे मिला नहीं है आज तख कही बर ब्रांच भी गया लेकिन डेविट काइड नहीं मिला, तो यहाँ पर देख लेते हैं, अब मुझे सुक्याओ काइज नहीं हैं नहीं तो चलिए यहां पर चेक कर लेते हैं अधार यूपिया इससे रेजिस्ट्रेशन की फीचर नहीं दोस्तों यहां पर भी आपको डेविट कार्ड की ऑप्सन मिल रही तो हमने अभी लाइब आपके सामने सारे मेजर बैंक्स में चेक किये जितने भी सरकारी बैंक लभग थे सब में हमने चेक किया किसी में भी आपको अधार कर से यूपिया रेजिस्ट्रेशन की फीचर नहीं मिली है अब बात कर लेते हैं कि मिलेगी कब तक आखिर यह फीचर तो दोस्तों आपको बता दे कि आज आखरी दिन है वैसे तो 31 टारिक की जुलाई होती है लेकिन ऐस हम 30 दिन मान के चलते हैं तो आज रात तक जितने भी बैंक से ना जितने भी बैंक के एकाउंट होल्डर है आप लोग आप लोग एक बार चेक करके हमें कंफर्म करिए कमेंट श्रिक्षन में चुकि आज जो है न भी यूपी आई भी स्लोवर कर रहा है कभी कभी ट्राइग देखने को मिली है वो बैंक कोई इस टाइब से है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कॉस्मोस बैंक इसके अलावा केंडरा बैंक में ये फीचर आ चुकी है साथिसाथ अगर हम बात करें तो केडला ग्रामिन बैंक में ये फीचर हमें देखने को मिली है और वहें पर बात कर ल आ चुका है और साथ ही साथ एक किटा से स्मॉल फिनांस बैंक में भी ये फीचर आई है और आखरी बैंक है पंजाब एंड सिंध बैंक इतने बैंकों में अधारकार्ट से यूपियर रेजिस्टेशन की फीचर आ चुकी है बाकी में भी आपको जल्द ही देखने को मिल सकते ह आज रात तक चेक करके कमेंट सिक्शन में लिखना मत भूलिएगा आज की वीडियों से इतना ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में दीजे इजाज़त थैंक यो